हेलो बच्चों, आप सबका स्वागत है ट्वेल्थ क्लास के वीडियो लेक्चर में। आज हम क्रिस्टल जालक के घनत्व के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। क्रिस्टल जालक के घनत्व का डेंसिटी होता है ना, उसका एक छोटा सा डेरिवेशन करना है हमें। तो सबको घनत्व का फॉर्मूला पता है, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। जैसे आपके पास कोई कंटेनर है, कंटेनर में छः सौ एम ग्राम लिक्विड है और उसका आयतन 500 एम एल है, तो आप क्या करते हैं, यहाँ पे द्रव्यमान 600 ग्राम लिख देते हैं और आयतन उसका 500 एम एल लिख देते हैं और आपका आंसर इससे आ जाता है, ठीक है ना। अब यही बात समुद्र के पानी की बात करें, समुद्र के पानी का घनत्व निकालना है तो यहाँ पर इस फॉर्मूले को अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि उसका द्रव्यमान और आयतन बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए हम क्या करते हैं, समुद्र के पानी का एक थोड़ा सा सैंपल उठा लेते हैं, सैंपल ले लेते हैं और सैंपल का आयतन और द्रव्यमान कैलकुलेट करके इस फॉर्मूले पुट कर देते हैं, आंसर आ जाता है। तो इस समय ये पता चला कि समुद्र का जो घनत्व है, समुद्र के पानी का जो घनत्व है और एक उस सैंपल का जो घनत्व है वो दोनों सेम है, तो वही सेम होता है ना। तो हमें यहाँ पर स्पेस लैटिस, ये जो क्रिस्टल लैटिस है, इसका घनत्व कैलकुलेट कर नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, ये जो छोटा सा यूनिट सेल है इसका घनत्व कैलकुलेट कर लेंगे क्योंकि दोनों का घनत्व सेम होगा। बिल्कुल उसी तरह समुद्र के जल का घनत्व और उस सैंपल का समुद्र के पानी का घनत्व बिल्कुल जैसे सेम था, वैसे ही स्पेस लैटिस का घनत्व और इस छोटे से यूनिट सेल का घनत्व भी सेम होगा। तो हमारा काम है इस यूनिट सेल का घनत्व कैलकुलेट करना, ठीक। तो इस यूनिट सेल का घनत्व कैलकुलेट करने के लिए हमें इसका आयतन और घनत्व द्रव्यमान चाहिए। तो आयतन तो ए क्यूब होता है, वो लिख दिया। क्यूब है क्यों, क्यों ये तो क्यूब है, क्यूब का घनत्व भुजा का क्यूब होता है, इस वजह से हमने लिख दिया, ठीक है ना। अब द्रव्यमान, द्रव्यमान निकालने के लिए एक हम एक काम कंसिडर कर लेते हैं कि इस वाले यूनिट सेल में हमारे पास एटम्स प्रेजेंट है, ठीक है ना। क्योंकि यूनिट सेल तो एक इमेजिनरी लाइंस होती हैं, तो यूनिट सेल का द्रव्यमान नहीं लेंगे। हम क्या करेंगे, उसके अंदर जो घन घटक कर उपस्थित होते हैं, परमाणु उपस्थित होते हैं, उनका द्रव्यमान हम लिखेंगे, ठीक। अगर इसके अंदर अगर जो परमाणु उपस्थित हैं, एक परमाणु का द्रव्यमान स्मॉल एम है, ठीक है ना, तो इस यूनिट सेल का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, एम। अगर दो परमाणु उपस्थित हैं तो टू एम, तीन परमाणु उपस्थित होंगे तो थ्री एम। अगर इसके अंदर जेड परमाणु उपस्थित है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, जेड एम। तो इस यूनिट सेल का परमाणु द्रव्यमान जो हो जाएगा, इस यूनिट सेल का जो द्रव्यमान हो जाएगा वो जेड एम हो जाएगा, ठीक है ना। तो, तो यहाँ पर जो घनत्व है, घनत्व का जो फॉर्मूला द्रव्यमान बटे आयतन, तो द्रव्यमान यहाँ पर हम लिखेंगे जेड एम और घनत्व को हम रिप्रेजेंट कर देते हैं रो से, रो सिंबल से रिप्रेजेंट कर दिया हमने। ये छोटा सा फॉर्मूला हो गया, इस इक्वेशन को वन लिख देते हैं। अब हमारा काम है स्मॉल एम को कैलकुलेट करना। स्मॉल एम होता क्या है, इस यूनिट सेल में उपस्थित एक घटक कण का द्रव्यमान, उसे स्मॉल एम कहते हैं। अब इसे स्मॉल एम को कैलकुलेट करने के लिए हम यहाँ पर मोलर द्रव्यमान का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि हमें पता है कि सोडियम का मोलर द्रव्यमान 23 ग्राम पर मोल होता है। मोलर द्रव्यमान मैंने लिख दिया यहाँ पर सोडियम का 23 ग्राम पर मोल। इसका मतलब ये हुआ कि एक मोल, एक मोल सोडियम का जो वजन होगा वो 23 ग्राम, या हम ऐसे कह ऐसा कह सकते हैं कि एक मोल परमाणुओं का वजन को मोलर द्रव्यमान कहते हैं। वो यहाँ पे वही बात यहाँ पे लिख देता हूँ। मैंने क्या बोला मैंने आपसे, एक मोल परमाणुओं के वजन को मोलर द्रव्यमान कहते हैं। मोलर द्रव्यमान का कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, क्या है कि एक मोल परमाणुओं का द्रव्यमान क्या कहलाता है हमारा, मोलर द्रव्यमान कहलाता है, मोलर द्रव्यमान कहलाता है, ठीक है ना। ये कॉन्सेप्ट हो गया मोलर द्रव्यमान का। अच्छा, एक मोल, एक मोल का तो मतलब एवोगाड्रो ने क्या बताया था, six point zero two two into ten to power twenty three. अच्छा, एक मोल परमाणु का द्रव्यमान की बात हो रही है यहाँ पर। एक परमाणु का द्रव्यमान तो हमने स्मॉल एम कंसिडर करा है, दो एम, दो परमाणु होते तो उसका द्रव्यमान हो जाता टू एम हो जाता, तीन परमाणु तो थ्री एम हो जाता। लेकिन यहाँ पे कितने मोल परमाणु हैं, एक मोल परमाणु। एक मोल परमाणु का मतलब इतने परमाणु, इतने परमाणु का द्रव्यमान कैसे निकालोगे, तीन परमाणु के लिए आपने तीन से एम की मल्टीप्लाई कर दी, और इतने परमाणु का द्रव्यमान निकालने के लिए आप इसकी मल्टीप्लाई आप क्या कर देंगे, एम से कर देंगे। अच्छा, मोलर द्रव्यमान का एक सिंबल है मान लेते हैं, मोलर द्रव्यमान का सिंबल हम कैपिटल एम से मान लेते हैं, क्योंकि मोलर द्रव्यमान को इंग्लिश में मोलर मास कहते हैं और उसे कैपिटल एम से रिप्रेजेंट कर दिया मैंने। अच्छा, ये जो सिंबल है ना, इसे एवोगाड्रो ने, सॉरी, ये जो नंबर है ना, इसे एवोगाड्रो ने एक सिंबल बताया था, इसके बारे में कहा था कि उसे आप एन ए से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और मैंने स्मॉल एम लिख दिया इन टू में, और ये कैपिटल एम, स्मॉल एम की यहाँ से वैल्यू आ गई capital M upon N A. तो इसका मतलब एम क्या बताया मैंने आपको, एक सेल में उपस्थित एक घटक कण का द्रव्यमान, तो एक घटक कण का द्रव्यमान या परमाणु का द्रव्यमान किसके बराबर होता है, मोलर द्रव्यमान और बटे अवोगाड्रो संख्या का, एवोगाड्रो संख्या के अनुपात को एक परमाणु का द्रव्यमान कहते हैं, ठीक है ना। अच्छा, जो हमने वो फॉर्मूला निकाला था रो का, उसमें हम पुट कर देते हैं। रो का फॉर्मूला हमारे पास था rho equals to Z small M upon A cube, इसमें जेड स्मॉल एम स्मॉल एम की जगह पर हम capital M upon N A put कर देते हैं और ए क्यूब। तो ये फॉर्मूला आ गया डेंसिटी का, ठीक है ना। अच्छा, ये जो डेंसिटी का फॉर्मूला है इकाई सेल की डेंसिटी का फॉर्मूला है, तो हम इकाई सेल की डेंसिटी का फॉर्मूला और क्रिस्टल की डेंसिटी का फॉर्मूला दोनों बराबर होते हैं, तो हम यहाँ लिख सकते हैं क्रिस्टल जालक की डेंसिटी, क्रिस्टल जालक या साइड में या लिख सकते हैं हम इकाई सेल, इकाई सेल का घनत्व, इकाई सेल का जो घनत्व होगा उसका formula Z M upon A cube N A. तो जेड एक यूनिट सेल में उपस्थित, इस वाले यूनिट सेल में उपस्थित परमाणुओं की संख्या है, वो आपको मैं पहले निकालना बता चुका हूँ। कैपिटल एम मोलर द्रव्यमान है, ए इसकी त्रिज्या, इसकी त्रिज्या नहीं, इसका कोण की लंबाई है ना, स्मॉल ए कोण की लंबाई, और एन ए एवोगैड्रो संख्या जिसकी value six point zero two two into ten to power twenty three होती है। इसे ये और अच्छे से समझने के लिए एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं हम बच्चों। ये क्वेश्चन है, एक फलक केंद्रित घनीय तत्व परमाणु भार दे रखा है 60 ग्राम पर मोल में सेल के किनारे की लंबाई 400 पिकोमीटर और इसका घनत्व आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। एक फलक केंद्रित घनीय तंत्र, फलक केंद्रित घनीय तंत्र में आपको पता है कि घटक कण कोने पर उपस्थित होते हैं, कोने पर उपस्थित होते हैं और फलकों पे उपस्थित होते हैं, ये फलकों पे उपस्थित होते हैं। कितने परमाणु होते हैं इसके अंदर आपने निकाल चुके थे इससे पहले, कोने पर eight into one upon eight करके प्लस फलकों पर आपने निकाला तीन इंटू वन अपॉन टू करके टोटल मिला के चार परमाणु निकल के आए थे, ठीक ना। एक और बात बता दूँ, ये जो जेड को ना हम रैंक भी कहते हैं, rank of unit cell, rank of unit cell, कभी कभी रैंक के नाम से भी जाना जाता है कि इकाई सेल का रैंक क्या होती है, तो रैंक ये जितने परमाणु होते हैं इकाई सेल के अंदर उसी को ही हम रैंक कहते हैं। ये जेड कैलकुलेट कर रहा है। और ये जो कोण की लंबाई दे रखी, सेल के किनारों की लंबाई 400 पिकोमीटर, सेल के किनारों की लंबाई मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक की लंबाई 400 पिकोमीटर दे रखी, ए से रिप्रेजेंट करते हैं 400 पिकोमीटर। अच्छा, इसे आप सेंटीमीटर में बदल लेते हैं। सेंटीमीटर बदलने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें ten to power minus ten से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारा सेंटीमीटर में परिवर्तित हो जाएगा। एक और बात क्या दे रखी है, परमाणु भार, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ परमाणु भार। परमाणु भार कितना दे रखा है, 60, तो इसका मोलर जो द्रव्यमान हो जाएगा ना, मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान हमारा 60 ग्राम पर मोल, जिसे मोलर द्रव्यमान को हमने कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करा था, ठीक। तो जो घनत्व का फार्मूला पुट यूज कर लेते हैं, Z capital M A cube और एन ए। जेड चार है हमारा, कैपिटल एम, कैपिटल एम कहाँ गया हमारा, ये सिक्सटी, और ए ये हमने ये कैलकुलेट करा चार सौ into ten to power minus ten, ये बच्चों क्यूब लगा हुआ है तो क्यूब लगा देते हैं यहाँ पर, और एन ए, एन ए की value six point zero two two into ten to power twenty three. Solve करते हैं बच्चों, फोर इंटू सिक्सटी, ये फोर बच्चों ये टू ज़ीरो है ना, ये टेन है, ये टू ज़ीरो जो है टेन के पावर टू, और मैं इसे टेन की पावर माइनस टेन, इसे सॉल्व करोगे ना ये आ जाएगा टेन की पावर माइनस एट आ जाएगा ये, क्योंकि टेन की पावर माइनस टू टेन है और उसमें टू ज़ीरो और ऐड कर दोगे तो टेन की पावर टू और ये माइनस टेन सॉल्व करने में माइनस एट आएगा, उसका क्यूब और इसे और बच्चों इसे कंसिडर कर लेते हैं, सिक्स कंसिडर कर लेते हैं, आपको कैलकुलेशन इजी हो जाएगी क्योंकि सिक्स पॉइंट जीरो टू ज़्यादा वैल्यू बड़ी वैल्यू नहीं है ना, तो इसलिए zero two zero two two को आप नेग्लेक्ट कर दो, ठीक। In ten to power twenty three, four into sixty, बच्चों फोर का क्यूब सिक्सटी फोर, एट की मल्टीप्लाई से कर दीजिए, टेन की power minus twenty four into six और टेन इस पावर ट्वेंटी थ्री। अच्छा बच्चों सिक्स के एट डिवाइड करोगे टेन आ जाएगा, फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर एंड ये सिक्सटीन यहाँ से डिवाइड करके सिक्सटीन आया, तो आपके पास ऊपर क्या बचा? टेन और नीचे क्या बचा? सिक्सटीन और माइनस ट्वेंटी फोर और प्लस ट्वेंटी थ्री, ये सॉल्व करोगे बच्चों ट्वेंटी फोर में से ट्वेंटी थ्री बचेगा तो माइनस का वन। बच्चों टेन सिक्सटीन ये माइनस टेन ना, टेन के बाद माइनस वन ऊपर जाके प्लस वन हो जाएगा, तो ये टेन ऊपर लिख दिए, डिवाइड कर दिए बच्चों, टू फाइव ज़ा टेन, टू एट ज़ा टू फाइव ज़ा टेन, फिर से टू फोर ज़ा फाइव फाइव ज़ा twenty five by four, twenty five by four divide करेंगे तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आएगा। अब इसका मात्रक क्या होगा बच्चों? मात्रक निकालने के लिए मात्रक घनत्व है ना, घनत्व, घनत्व का फॉर्मूला क्या होता है? घनत्व का फॉर्मूला होता है द्रव्यमान बटे आयतन, द्रव्यमान बटे आयतन। द्रव्यमान आपने अणुओं का द्रव्यमान लिया है, जो भी वो भी ग्राम में लिया है, तो द्रव्यमान का मात्रक क्या हो जाएगा बच्चों? ग्राम बटे आयतन। आयतन इसका आयतन लिया है, इसका आयतन कैसे निकाला था आपने? इसका क्यूब करके, कोण की लंबाई क्यूब करके और इसका क्यूब करके, इसका मतलब सेंटीमीटर का क्यूब करके, तो आयतन का मात्रक क्या हो जाएगा बच्चों? सेंटीमीटर क्यूब। आयतन का मात्रक जो हो जाएगा बच्चों सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा, ठीक है ना। अच्छा यहाँ पुट कर देते हैं बच्चों, तो ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब, ये आ गया घनत्व, ठीक है बच्चों। इसका आप वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आपसे फिर मुलाकात होती है अगले वीडियो लेक्चर में। Thank you.